हलो व्यूवर्स, आज मैं आपको बताने जा रही हूँ ब्लेक हेड्स से छुचकारा पाने की कुछ आसान घरेलो उपाई यानि होम रेमेडीज पहली रेमेडी है टमाटर टमाटर में नैचरल एंटी सेप्टिक प्रॉपर्टीज होती हैं जो ब्लेक हेड्स को ड्राय करती हैं आएए जाने इसको यूज कैसे करना है एक टमाटर लीचिये, उसे पील करके मैश कर लीचिये रात को सोते समय इसे ब्लेक हेड्स पर अपलाय कीचिये और सुभा उठकर ठंडे पानी से चहरा धो दीजिए दूसरा उपाय है नीम्बू यानी लेमन एक बोल में आधा नीम्बू नी चोड़िए उसमें थोड़ा नमक मिलाईए अब अपने चहरे को पहले गरम पानी से धो लीजिए और फिर नमक और नीम्बू के मिक्सचर को ब्लैक हेड्स पर लगाईए बीस मिनट के बाद अपने चहरे को फिर से गुनगुने पानी से धो दीजिए फ्रेंड्स आपको जान कर ये हैरानी होगी कि टूथपेस्ट से भी ब्लैक हेड्स गायब हो सकते हैं Blackheads पर toothpaste की एक thin layer लगाईए और 25 मिनट के बाद गुनगुने पानी से चहरा धो दीचे इस remedy को अगर आप दो हफतों के लिए daily use करते हैं तो you'll be free from blackheads Next remedy is honey अपनी antiseptic properties के कारण honey oily skin और blackheads के लिए बहुत ही beneficial है Blackheads पर 15 मिनट के लिए शहद लगाईए और फिर इसको गुनगुने पानी से धो दीचे Next remedy is baking soda एक चमच baking soda में थोड़ा पानी मिला कर एक fine paste बना लीचे इस paste को blackheads पर लगाईए और कुछ मिनट के बाद जब ये dry हो जाए तो गुनगुने पानी से धो दीचे अगला उपाय है oatmeal और दही से बना face pack What you have to do is दो चमच oatmeal लीचे उसमें तीन चमच दही मिलाईए अब इसमें एक चमच नीबू का रस और एक चमच olive oil मिलाईए सारी सामगरी को अच्छे से mix कीजिए जिसे की एक fine paste बन जाए अब इस paste को 15 से 20 मिनट तक चहरे पर लगाईए फिर ठंडे पानी से धो दीचिए नेक्स्ट इस cinnamon यानी दालचीनी दालचीनी पाउडर और नीबू का रस लीचिए दोनों को equal amounts में लीचिए और एक ठिक paste बना लीचिए इस paste को रात को सोते समय blackheads पर लगाईए और सुभा गुनगुने पानी से धो दीचिए तो ये थे blackheads से चुछकारा पाने की कुछ आसान घरेलू उपाए प्लीज प्लीज मेरे वीडियो को लाइक और शेयर जुरूर कीजिए और अपने कीमती कमेंट्स भी मुझे दीजिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए प्लीज प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए